अक्टूबर माह के अंतिम दो दिन तुला राशि के लोगों के लिए कैसे होने वाले हैं? जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 30 अक्टूबर और 31 अक्टूबर के tula Rashifal के बारे में। इन दो दिनों में किस तरह के बड़े बदलाव होने हैं, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, किन ग्रहों का प्रभाव शुभ रहेगा, इन दो दिनों में क्या योग बनेंगे, क्या तिथि क्या नक्षत्र होगा, और सभी चीज़ें मिलकर आपके जीवन में किस तरह के बदलाव लेकर आएंगे, आपके जीवन के हर एक क्षेत्र में किस तरह के बदलाव लेकर आएंगे। तो ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ मिलेगी आपको अपनी राशि से जुड़ी जानकारी समय पर। अब ये जो 30 और 31 अक्टूबर का दिन है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण दिन होने वाले हैं ग्रह गोचर के हिसाब से। 30 अक्टूबर का दिन सोमवार का दिन है, कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि रहेगी और कृतिका नक्षत्र रहेगा। चंद्रमा इस दिन वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य तुला राशि स्वाति नक्षत्र में है और सर्वार्थ सिद्धि योग इस दिन बनेगा। लेकिन ये ऐसा दिन है जो इस वर्ष का सबसे बड़े ग्रह गोचर का दिन है। राहु और केतु 18 महीने के बाद राशि बदलेंगे। राहु मेष राशि से मीन राशि में प्रवेश करेंगे और केतु तुला राशि से कन्या राशि में प्रवेश करेंगे और अगले डेढ़ वर्ष तक ये यहीं इन्हीं राशियों में रहने वाले हैं। न वक्री होंगे और ना ही ये मार्गी होंगे। तो इन दोनों का ये राशि परिवर्तन विशेष मायने रखता है, क्योंकि दोनों ही ग्रह राक्षस ग्रह कहे जाते हैं, मायावी ग्रह कहे जाते हैं। इन दोनों का प्रभाव अब अगले डेढ़ वर्ष तक आपको किस तरह से होगा ये भी मैं आपको बताऊंगी। 31 अक्टूबर महीने का अंतिम दिन है, मंगलवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि, तिथि रहेगी और रोहिणी नक्षत्र रहेगा। बहुत ही शुभ योग इस दिन बना है। वरियान नाम का योग बना है जिसके स्वामी होते हैं कुबेर। चंद्रमा वृषभ राशि में है, सूर्य आपकी लग्न में विराजमान है। लेकिन अब यहाँ सूर्य का भी जो केतु के साथ युति थी वो युति टूट जाएगी, क्योंकि केतु का अब राशि परिवर्तन हो चुका है। तो केतु चले गए हैं आपके बारहवें भाव में और सूर्य और बुध का यहाँ बुधादित्य राजयोग बना है, तो सूर्य भी अब पावरफुल स्थिति में होंगे, क्योंकि केतु पहले सूर्य को प्रभावित कर रहे थे और अब केतु यहाँ से जा चुके हैं। इसके अलावा रवि योग यहाँ बनेगा। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर चलिए जानते हैं ये दो दिन आपके लिए कैसे होने वाले हैं। पहले बात करेंगे 30 अक्टूबर के बारे में। वृषभ राशि के चंद्रमा हैं इस दिन और वृषभ राशि के जो चंद्रमा हैं वो आपके अंदर एक एनर्जी का संचार करेंगे, एक ऊर्जा का संचार होगा। बौद्धिक मामलों में आज का दिन आपके लिए बहुत अधिक लाभदायक रहेगा। आज चीज़ें आपके पक्ष में होती हुई दिखाई देंगी और आपका मन संतुलित अवस्था में होगा।
आप ये भी पाएंगे कि आपके अंदर कुछ करने की चाह ज़्यादा बढ़ती दिखाई देगी। हर एक काम की तरफ आप ज़्यादा सक्रिय रहेंगे और ये आपकी प्रवृत्ति भी है। हर काम को लेकर बहुत अधिक सक्रिय हो जाते हैं, हर काम को बड़ी डीपली आप देख कर करते हैं और अपनी हद से ज़्यादा अपने कार्यों को संभालने की ताकत आप रखते हैं। ये सारी चीज़ें आपके लिए आज बड़ी फेवरेबल होने वाली हैं। आज आप अपने मन में जिस भी तरह के भाव लेकर आएंगे वो आपके लिए खुशी देने वाले होंगे और कुछ दान पुण्य का काम या दूसरों की मदद करने के लिए भी आज का दिन आपके लिए अच्छा रहने वाला है। दोपहर में तीन बजे से शाम के छः बजे तक का समय आपके लिए सबसे शुभ समय रहेगा। हल्का हरा रंग आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। इस हरे रंग का आज आप उपयोग ज़रूर करें, किसी न किसी तरह से अपने वस्त्रों में इसको ज़रूर उपयोग करें, बेहद अच्छा रहेगा। अब धन संपत्ति के मामले में दिन अच्छा है। तीस अक्टूबर पैसे आने का युग है, कहीं ना कहीं से पैसा भी आपका आएगा, चाहे वो आपकी सैलरी के रूप में हो या फिर कहीं से आपका पैसा जो फंसा हुआ था या वो आए, लेकिन पैसे आने का योग यहाँ ज़रूर बना हुआ है। कोई साझेदारी में काम करने के लिए आज इनवाइट कर सकता है, किसी तरह के पार्टनरशिप में आप काम कर सकते हैं और अगर ऐसा आप करते हैं तो उसके लिए भी आपके लिए दिन अच्छा है, आपको भरपूर लाभ देने वाला होगा। कोई आज आपसे धन उधार मांग सकता है तो उसके लिए आपको थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता है। आज आप अपनी संतान के ऊपर अच्छा खासा खर्चा करने वाले हैं किसी भी तरह से और कोई छोटी दूरी की यात्रा का योग भी बना हुआ है। जीवन साथी के स्वास्थ्य का थोड़ा ज़रूर ध्यान रखें, उनका स्वास्थ्य थोड़ा प्रभावित हो सकता है, लेकिन आज आप एक दूसरे की बातों को अच्छे से समझेंगे, अच्छे से सुनेंगे और अपने स्वास्थ्य का भी आप ध्यान रखेंगे। आपके रिश्ते मजबूत होंगे और एक दूसरे को आप खुश करने की हर संभव कोशिश भी करेंगे। राहु की बात करते हैं। राहु आपके छठे भाव में आ रहे हैं और बारहवें भाव में केतु हैं। केतु आपके खर्चे के भाव में है और साथ में ये जो बारहवां भाव होता है ये होता है विदेश से जुड़ा हुआ, खर्चे का भी जुड़ा हुआ होता है और ये शिक्षा से भी जुड़ा होता है। तो यहाँ खर्चे तो आपके बढ़ेंगे लेकिन आपका अध्यात्म में मन लगेगा, आप पूजा पाठ से जुड़े हुए रहेंगे और जो इन चीज़ों से जुड़े हुए किसी कार्य से किसी भी काम को करते हैं तो उनके लिए केतु अच्छे रिजल्ट देने वाले हैं। छठे भाव में बैठकर राहु के भी बहुत पॉजिटिव रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। शिक्षा में भी, व्यवसाय में भी आपको राहु का पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेगा और साथ में नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी। इसके ऊपर मैंने पूरी वीडियो बनाई है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए प्रेम जीवन के मामले में ठीक-ठाक समय रहेगा, काफ़ी खूबसूरत आप कह सकते हैं इस दिन को। आपके पास जो भी खाली वक्त है उसका सदुपयोग करें उन कामों को पूरा करने की जो बीते दिनों में पूरे नहीं हो पाए थे। तो ये दिन कुल मिलाकर काफ़ी अच्छा होने वाला है। अब इकतीस अक्टूबर की बात करते हैं। इकतीस अक्टूबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा?
इस दिन जो सूर्य की स्थिति है वो आपकी लगन में है और सूर्य मजबूत हुए हैं। वैसे तो सूर्य की नीच राशि है, लेकिन केतु के यहाँ रहते हुए कहीं ना कहीं इफेक्ट पड़ रहा था आपके व्यक्तित्व पर। अब केतु जा चुके हैं आपके बारहवें भाव में और बुधादित्य राजयोग बनने बन गया है आपकी लगन में। तो ये आपके लिए अब शुभ रिजल्टों के लिए बेहद अच्छा है। जो इस राशि के जातक रंगमंच से जुड़े हुए हैं, फिल्म जगत से जुड़े हैं, मीडिया के फील्ड से जुड़े हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है और इसी क्षेत्र का कोई व्यक्ति आपकी मदद के लिए आगे भी आ सकता है। और अगर ऐसा है तो इस स्थिति का लाभ उठाने के लिए आपको आगे ज़रूर बढ़ना है, क्योंकि कभी-कभी ऐसे मौके मिलते हैं जब आपको कोई सपोर्ट करने को मिले, तो ज़रूर उस चीज़ का लाभ उठाएं। आज आपको महसूस होगा कि कुछ जो वित्तीय स्थिति थी, परेशानियां थी, उनसे आप निजात पाएंगे। कहीं से अचानक से पैसा आएगा जिससे आपको काफ़ी राहत महसूस होगी। लेकिन अपने धन को लेकर जल्दबाजी में निर्णय ना लें, थोड़ा सा ध्यान रखते हुए आप चीज़ों को देखें। जो इस राशि के जातक दुकानदारी करने वाले या डेली इनकम वाले हैं, उनके लिए भी आज का दिन काफ़ी अच्छा है। पहले से कई गुना ज़्यादा लाभ की प्राप्ति का योग बना हुआ है। आप किसी भी काम के लिए कई दिनों से अगर कड़ी मेहनत कर रहे थे तो उसका फल भी आपको मिलेगा। संगीत से जुड़े हैं तो आपको किसी अच्छे प्लेटफॉर्म पर जाने का अवसर मिल सकता है। मौसम का बदलाव आपकी सेहत पर ज़रूर असर डालेगा, तो सेहत का थोड़ा ध्यान ज़रूर रखें। वैवाहिक जीवन काफ़ी अच्छा है। आज जो पारिवारिक जीवन है वो भी काफ़ी अच्छा रहेगा। आज आपको लगेगा, जो प्रेम जीवन से में जीने वाले हैं उनको लगेगा आज कि आज उनकी मनोकामना पूरी हो गई है और आप बड़ा अच्छा महसूस कर पाएंगे। तो कुल मिलाकर ये दिन भी आपके लिए अच्छा रहेगा और इस महीने के जो अंतिम दो दिन हैं, ये दोनों ही दिन तुला राशि के जातकों के लिए काफ़ी अच्छे होने वाले हैं। उपाय के तौर पर आज आप कोई भी पीली मिठाई, बेसन की मिठाई हो, बेसन का हलवा हो या कोई भी पीली हो, सोन पापड़ी हो, पीली मिठाई आज आप गरीबों में अगर बांटेंगे तो वो आपके लिए काफ़ी बेनिफिट देने वाला है। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।